हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत सब के सब हूबहू लड़ गए। यानी कि 2021 में certificate in homeopathic dispensing course के जो भी विद्यार्थी हैं, हमने जैसे गाइड किया था, जो जो क्वेश्चन हमने बताया था, हूबहू वैसा ही आया है और विद्यार्थी को किसी भी तरह का कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। यदि आप certificate in homeopathic dispensing course करना चाहते हैं तो ये 2021 का पैटर्न है, आप इसे देख सकते हैं। इसमें थोड़ा समय नहीं है, इसलिए हमें जल्दी जल्दी दिखाना पड़ता है, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ज़्यादा हम समय आपका नहीं लेंगे। बहुत जल्द आपका आपका कोर्स कंप्लीट आप हो सकता है आपका। यदि आप पढ़ना चाहें, थोड़ा थोड़ा मेहनत करेंगे तो एक साल में आपकी तैयारी बहुत अच्छा हो जाएगा। और हमारे और हमारे टीम के गाइडलाइन के द्वारा यदि आप पढ़ाई करते हैं तो आपको किसी भी तरह की परेशानी आपको नहीं आएगी। इस तरह से आपका क्वेश्चन है ये, और प्रैक्टिकल का भी है। तो हमने जैसा आपको हमने गाइड किया था, आपको इसमें जो हम हम बहुत सारा मेहनत कर चुके हैं इसमें, आप इसमें विद्यार्थी को कोई दिक्कत ना हो, इसमें सारा हिंदी में इंग्लिश में सारा इसका फोटोकॉपी का हमने बुक बनवा दिया है और पिछले कुछ साल का क्वेश्चन पेपर भी इसमें है, आप इसको भी आप मंगा सकते हैं। और ये सब जो बुक होता है, इसमें आपको बुक है certificate in homeopathic dispensing course का, आप देख सकते हैं। हिंदी में हो गया, इंग्लिश में भी हो गया ये।
विद्यार्थियों के सुविधा के लिए हमने इस पर खास हमने मेहनत किया है कि कैसे कम समय में बहुत आसानी से इस कोर्स को आप कर जाएं और एक स्मार्ट प्रोफेशनल व्यवसायिक, यानी कि ये जो कोर्स है व्यवसायिक है और आत्मनिर्भर बनाना है। हर सरकार की प्राथमिकता होती है कि नौजवानों को आत्मनिर्भर बनाए। यदि कोई भी सरकार बेरोजगारी अगर वो कर रही है या सरकार के गलत नीति की वजह से बेरोजगारी बढ़ रहा है तो कोई उसे अच्छा नहीं कहता है। नौजवानों को नौकरी मिलता है तो सब कोई अच्छा कहता है। जिस तरह से ग्रुप डी के लिए रेलवे में आपको ये सर्विस करने के लिए विद्यार्थी नौकरी का तैयारी, ये दाल भात चोखा यानी डीवीसी, विद्यार्थियों का कहना है कि डीवीसी खाकर, डीवीसी का फुल फॉर्म हो गया दाल भात चोखा। जो भी विद्यार्थी रहे होंगे दाल भात चोखा जरूर खाए होंगे। खिचड़ी ज़्यादा लोग खाता है, रोटी पर रोटी बेलने में तो बहुत मेहनत लगता है, दिन रात कठिन परिश्रम करते हैं ताकि कोई भी नौकरी हो जाए। और बिहार और यूपी में खास करके बेरोजगारी दर 25% है। ऑल ओवर इंडिया में दो स्टेट का मिलाकर सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है। तो नौकरी मांगने से अच्छा है यदि ना मिले या आप मिले या साइड हो या किसी भी प्रकार का होम्योपैथिक से लगाव रखते हैं और कुछ आप स्मार्ट इसका प्रोफेशनल आप बनना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, जैसा कि आप इसके हेडिंग को देख सकते हैं, ये वोकेशनल है, वोकेशनल प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, ये वोकेशनल कोर्स है यानी व्यवसायिक। इससे आपको व्यवसाय करनी है, आत्मनिर्भर बनानी है, अपने आत्मनिर्भर होकर देश की, समाज का, गांव मोहल्ले का भी सेवा करनी है, घर का भी आपको सेवा करनी है। तो इस कोर्स से आपका सपना पूरा हो जाएगा और आप अच्छे आत्मनिर्भर बन सकते हैं। और होम्योपैथी का जो ये दवा है, आपकी मेहनत से यदि आप इसमें रुचि ले रहे हैं तो ग्रामीण जनता को निश्चित रूप से एक तो एलोपैथ का साइड इफेक्ट जो है उससे मुक्ति मिलेगी और महंगे जो दवा होते हैं उससे भी इन लोगों को छुटकारा प्राप्त हो सकता है, ग्रामीणों को। और इसलिए होम्योपैथी को भी उतना ही वैल्यू दिया जाता है जितना कि एलोपैथ को। तो इसमें आप अपना करियर बना सकते हैं।
बहुत सारे हम तो कहेंगे कि कई छोटे आप नौकरियों की तैयारी करते हैं और सरकार वैकेंसी निकालने में बहुत समय लगा देती है, सरकार के फैसला पर नौजवानों को रहना पड़ता है और इस तरह से कोर्स कर लेने के बाद में आप स्वयं फैसला ले सकते हैं और जितना जल्दी आप हैं आपके मेहनत के ऊपर निर्भर करता है कि आप निर्भर आत्मनिर्भर बहुत जल्दी बन सकते हैं। यदि आप मेहनत करना चाहें तो हम उम्मीद करते हैं कि एक साल के अंदर में पूर्ण रूपेण आप अपने ऊपर आत्मनिर्भर आप बन जाएंगे। इस कोर्स को करने के बाद में कई तरह का सवाल है, जवाब है, लेना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine eight zero one seven five seven five three three पर आप राय ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा तो आपको हम इसमें ऐसे रजिस्ट्रेशन कराने का ही प्रावधान है। मेडिकल कोर्स में यदि आप एक दो मिनट का समय लेते हैं तो हम लोग आसानी से दे पाते हैं, एक से दो मिनट में देने में कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा समय मांगेंगे तो इसके अलग से अलग से हम लोग समय दे पाते हैं। आपको अपॉइंटमेंट ये बुक करानी पड़ती है अलग समय के लिए, क्योंकि मेडिकल का कोर्स कोई भी है तो आपका एक से दो मिनट में, तीन मिनट में जवाब देना संभव नहीं रहता है। यदि आप एक सवाल का जवाब देंगे तो आप दूसरा बोलते हैं, तीसरा बोलते हैं, चौथा बोलते हैं, इतना समय तो रहता नहीं है। फिर भी कोशिश हमारी रहती है कि होम्योपैथिक से रिलेटेड लोग जो भी हैं उन्हें अच्छी से अच्छी जानकारी दी जाए और बहुत सारा कॉल होने की वजह से सबका जानकारी देना संभव नहीं रहता है। चलाक के लिए इशारा ही काफ़ी रहता है। यदि वास्तव में आप रियल में या आप certificate in homeopathic dispensing course करना चाहते हैं तो आप आसानी से कर सकते हैं हमारे मार्गदर्शन में। लेकिन हम लोग जैसा जैसा कहते हैं वैसा वैसा यदि आप करते जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। यदि आप अपने स्तर से, अपने दिमाग से यदि सिस्टम को चलाना चाहेंगे तो ऐसा संभव नहीं हो पाएगा। तो विद्यार्थियों से अपील है कि हमारे गाइडलाइन को पालन करें और गाइडलाइन को जो भी विद्यार्थी पालन किए हैं अभी तक, उनका हर तरह से परीक्षा से लेकर किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। ऑनलाइन या दूसरे दूसरे कहीं कहीं से एडमिशन ले लेते हैं और उन्हें प्रॉब्लम होता है तो फिर सवाल हमारे चैनल के माध्यम से करते हैं तो जवाब देना उतना जवाब हम नहीं दे पाते हैं। यदि चैनल के थ्रू से या यदि हमारे थ्रू यदि गाइडलाइन ले रहे हैं तो आपको हमारा गाइड करना बिल्कुल आसान रहता है।
तो इस तरह से आप इसका गाइड ले सकते हैं और इसके कई यूट्यूब पर बहुत सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। एन आई के वेबसाइट पर भी जाकर देख सकते हैं। अपने से जानकारी आप लें, इकट्ठा करें तो अच्छा है। यदि हम लोगों के माध्यम से यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं और इसका पढ़ाई करना चाहते हैं, कोचिंग ए टू जेड व्यवस्था है। आप थोड़ा सा भी जानकारी यदि आपको है तो आप आत्मनिर्भर बन सकते हैं। और जो एक निराशा आपके अंदर में बैठ गया है, कोर्स करते करते क्या करें क्या नहीं करें, तो उन लोगों के लिए भी खास काउंसलिंग द्वारा बहुत सारे विद्यार्थी C M S E D करें, सी I D करें, सी I W करें, क्या करें उनको समझ में नहीं आता है और चाहते हैं कि मोबाइल फ़ोन के माध्यम से सारे सवाल का जवाब ले लें, तो ऐसा संभव नहीं रहता है। व्हाट्सएप करिए और हम लोग जैसे जैसे गाइड करते हैं ईमानदारी पूर्वक बात को ध्यान रखिए, किसी की बात आपको माननी ही पड़ेगी। आप बात नहीं मानेंगे तो आपकी मर्जी है, जैसे चाहे आप कर सकते हैं। एन आई एस से कहीं से भी आप पता कर सकते हैं। आपको हर जानकारी एन आई एस द्वारा उपलब्ध करानी चाहिए, चूँकि एन आई एस संस्था है। यदि हमारे चैनल के माध्यम से आप जानकारी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कोई बात नहीं है। आपका भविष्य उज्जवल है, इसमें कई लोग कर रहे हैं, कामयाब हो रहे हैं। इसी और आशा विश्वास के साथ आप भी कोर्स करेंगे तो आपको भी कामयाबी मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।